Hello guys and welcome back to our YouTube channel. I hope you all are doing great. So let's start the new vlog. So अभी मैं सुबह सुबह आई थी खेत, तो मुझे लगा कि चलो व्लॉग की स्टार्टिंग भी कर ही देती हूँ, तो इसीलिए मैं ये व्लॉग सुबह सुबह ही शूट कर रही थी। और आप देख सकते हो कि मौसम ख़राब हुआ हुआ है। तो गाइस उसके बाद मैं चली गई थी घर ब्रेकफास्ट करने, और ब्रेकफास्ट वगैरह करने के बाद अब हम लोग फिर से खेत आ गए हैं। तो आपने पिछले व्लॉग्स में देखा ही होगा कि हम सेब के पेड़ से घास निकाल रहे थे, तो वो थोड़ा बहुत रह गया था, तो आज भी हमें वही काम था। तो अभी हम घास निकाल रहे हैं और आज मौसम भी बहुत ख़राब है, तो देखते हैं जब तक काम होता है तब तक काम कर लेते हैं, और फिर अगर बारिश होगी तो फिर वापस घर चले जाएंगे। तो आप लोग ये देख सकते हो कि मौसम ख़राब ही है, तो चलो जब तक बारिश नहीं लगती है तब तक काम कर देते हैं, उसके बाद अगर बारिश लगेगी तो वापस घर चले जाएंगे। तो गाइस अब हम लोग करते हैं काम, और तब तक आप लोग जाइए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। तब तक हम काम कर लेते हैं, और ज़्यादा कुछ है नहीं दिखाने के लिए, तो मैं आप लोगों को बोर नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए मिलती हूँ आपसे बाद में। तो गाइस उसके बाद बहुत ज़्यादा बारिश स्टार्ट हो गई थी, हम लोग वापस आ गए थे घर। सो गाइस अब हो गया लंच टाइम और हम बना रहे हैं चपाती।
आज मैं चपाती बना रही हूँ। छोगे अगर छोगे मानुआ
क्या अच्छी होगी,
फिर छोगे।
फिर अच्छी होगी, सीधी करो फिर बुआ। हाँ। तो गाइस जैसे कि आपने पिछले क्लिप्स में देखा ही होगा, उसके बाद मैंने दो तीन व्लॉग शूट नहीं किया था क्योंकि बारिश ही हो रही थी कंटिन्यू। और अब मैं आई हूँ मामू के घर। तो गाइस मैं मामू के घर आई थी क्योंकि मामू के घर में चेरी का सीज़न स्टार्ट हो गया था, और आज हम लोग जा रहे हैं मामू के डोगरी वाले घर, क्योंकि वहीं पे सीज़न स्टार्ट हुआ है। तो फिर अभी हम लोग निकल चुके थे सिक्स थर्टी। तो वैसे तो मौसम ख़राब ही है, बट देखते हैं नीचे जाके क्या होता है, फिर आपको भी अपडेट करते रहते हैं।
तो गाइस अब हम ऑलमोस्ट पहुंचने वाले हैं, बस पाँच दस मिनट का रास्ता रह गया है। और आप देख सकते हो कि मौसम ख़राब भी हो रहा है, अभी थोड़ी थोड़ी बारिश भी स्टार्ट हो गई थी। तो आई होप कि बारिश ना लगे क्योंकि हमें चरी भी तोड़नी है। तो चलो जो भी होता है आगे आपको भी अपडेट करते रहेंगे। सो गाइज़ यहाँ का व्यू बहुत अच्छा था, आप यहाँ देख सकते हो आगे पीछे दोनों साइड बादाम के पेड़ लगे थे और यहाँ से व्यू बहुत ही अच्छा आ रहा था, इसलिए मुझे लगा कि मैं आप लोगों को भी दिखा देती हूँ। एंड गाइज़ आई होप आप लोगों को भी अच्छा ही लगा होगा। तो गाइज़ अब हम लोग पहुँच ही गए हैं, तो घर के लिए थोड़ा ऊपर जाना पड़ता है, पाँच मिनट तो लग ही जाएंगे। तो चलिए फटाफट से ऊपर जाते हैं और फिर जो आगे होगा वो आपको व्लॉग में अपडेट करते रहूँगी। तो चलो फटाफट जाती हूँ और फिर मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद। तो गाइस फाइनली पहुँच गए हम घर और मामू के घर पे जो अंकल रहते हैं काम करने वाले, तो ये उनकी ही मुर्गियाँ थी। तो मैं आप लोगों को दिखा रही थी, एक और भी है बट वो भी यहाँ थी नहीं, जब वो आती है तब मैं आपको दिखाती हूँ। तब तक ये है कुछ सामने का व्यू। और तो गाइस तीनों मुर्गियाँ आ गई है, तो फिर मैं आपको दिखा रही थी, आपको दिख ही रही होगी व्लॉग में। तो तो और गाइस अंकल वगैरह अभी गए हैं चरी तोड़ने, तो जब वो चरी लेके आते हैं फिर आपको दिखाते हैं, उसके बाद हमें चरी भी भरनी है। तो चलो देखते हैं कितनी देर में वो चरी लेके आते हैं खेत से।
बस का नहीं चौकीदारी।
सौरभ भी करता सो गाइस ये है चरी ले आई थी तोड़ के, तो अब हम लोग इनको भरना स्टार्ट कर देते हैं, तभी साथ साथ भर के कंप्लीट हो जाएगी।
ते, तेरे बस का ही नहीं चौकीदारी। और।
तो गाइस ये हमने भर दिए थे कुछ डब्बे, तो साथ साथ ही भर रहे थे, नहीं तो आपको पता बहुत सारी हो जाती है, इसीलिए हम साथ साथ ही भर रहे थे क्योंकि हमें वापस भी जाना है घर। तो चलो फटाफट भर देते हैं चरी। और गाइस चरी भरना बहुत ही टफ था क्योंकि इस बार बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से आप लोगों को पता ही होगा कि चरी का साइज़ बहुत ही छोटा है और चरी ख़राब भी हो चुकी थी। तो ये कुछ डब्बे हम लोगों ने पैक कर दिए थे और कुछ अंदर भी रखे हुए हैं, आप लोग देख ही रहे होंगे। तो गाइस ये भी भर दी थी हमने और अभी और भी रही है, तो उनको तो ये देख सकते हो आप, ये और भी रही है और अभी थोड़ी बहुत तोड़ रहे अंकल वगैरह। तो हम ये सारी चीज़ें भी फटाफट भरते हैं और फिर उसके बाद वापस भी जाना है घर। और बारिश भी बीच बीच में स्टार्ट हो रही है, आप देख ही रहे होंगे कि वेदर ख़राब हो रहा है, तो इससे पहले कि बारिश हो जाए तो फटाफट जितनी भी टूटती है वो तोड़ देते हैं और फटाफट भर के सारे चरी पैक करते हैं और फिर आगे जो भी होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगी।
सो गाइस हो गए हम लोग चरी भर के ख़त्म, आज इतनी ही थी। तो अब हम लोग जा रहे हैं वापस घर। इसके बाद जब भी दोबारा हम चरी भरेंगे तो वो मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में अपडेट कर दूंगी। और अब इस व्लॉग को कर रही हूँ मैं यहीं पे एंड। आई होप आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा हो। अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।